हेलो फ्रेंस तो कैसे हो आप सब आज तक आपने बहुत सारी बाइक्स और गाड़ियों के अलग अलग डिजैन को देखा होगा और आज तक आपने बहुत सारे साइकल भी चलाई होगी लेकिन आज मैं आपको कुछ ऐसे साइकल के बारे में बताऊंगा इनकी लुक्स और यह पेंडल लगे हुए नहीं है इस साइकल के अंदर एक मोटल लगी हुई है इस साइकल को चलाने के लिए इस साइकल के उपर एक इलेक्टिक प्लेट लगी हुई है जिसके उपर आपको चलना होता है और यह साइकल 25 किलोमेटर पती गंटे की रखतार से चल सकती है इससे आ पाने में भी चला सकते हैं इस cycle के दोनों तरफ पाइप लगे होती है जिसमें के रबर के बलून को fix करना होता है और इसके पीछे की तरफ एक फैन लगा होता है जो की पेंडल मानने से चलता है इसे fix करना बहुत ही आसान है और इसे लगाने के बादा पाने में तेरने के इस कंपने ने 35,000 रुपे रखी है नमबर थ्री ये दुनिया की सबसे लंबी cycle है और इसकी लंबाई 35.79 मीटर्स की है इस cycle को मीजल वान नाम के व्यक्ति ने बनाया है इससे चलाने के लिए दो आदमियों के जरुएत पड़ती है एक जो आगे के और बैटता है और एक इस cycle की पीछे की तरफ कोई भी विल लगा हुआ नहीं है इसके पीछे की तरफ मकड़ी के पेर के जैसे एंगल लगाए हुए है जो कि पेर नल मानने से मकड़ी की तरह चलने लगते है इस cycle को चलाने के लिए आपको बहुत सब्सक्राइब करना पड़ता है इस cycle को चलाने म आपके पुरी बोड़े की exercise हो जाती है इस cycle में खास बात यह है कि इस cycle का handle एक पेंडल के तरह बनाया गया है अगर आप अपने पेरों से cycle चलाते होए ठक जाते है तो आप अपने हाथों से भी cycle को चला सकते है इस cycle का handle पूरी तरह से गुम सकता है और इसके chain अगले विल में लगाई होई है इस cycle में आपके प्यारों के साथ आपके हाथों को भी exercise मुलती है नमबर शीक्स क्विगल साइकल यह cycle fully foldable cycle है इस cycle को आप खोल के बहुत ही आसान इसे चला सकते हो यह cycle size में इतनी छोती है कि इसे आप fold करके कहीं भी ले जा सकते हो इसमें दो पहिये भी लग एसे के